देश में पिछले कुछ समय से लगातार बढ़ रहे डीजल, पेट्रोल और एलपीजी गैस के दामों के विरोध में संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर Barnala जिले में अलग अलग जगहों पर किसानों ने अपने ट्रैक्टर, कारें, मोटरसाइकिल आदि सड़कों के किनारे खड़े कर केंद्र सरकार के खिलाफ रोष प्रदर्शन किया। रोष प्रदर्शन में महिलाओं ने खाली सिलेंडर सड़कों पर रखकर तेल और गैस के बढ़ रहे दामों के विरोध में रोष जताया। संयुक्त किसान मोर्चा के नेताओं ने कहा कि आगामी विधानसभा चुनावों में संयुक्त किसान मोर्चा कोई भी चुनाव नहीं लड़ेगा। संयुक्त किसान मोर्चे का सिर्फ एक ही मकसद है, खेती कानूनों को रद्द करवाना और एमएसपी संबंधी कानून लागू करवाना। देश में दिन प्रतिदिन बढ़ रहे तेल एवं गैस के दामों के विरोध में Barnala जिले में अलग अलग जगहों पर रोष प्रदर्शन कर रहे संयुक्त किसान मोर्चा के नेता मेला सिंह, नारायण दत्त, इंद्रपाल सिंह, हरचरण सिंह, दर्शन सिंह, जगराज सिंह, हरमिंदर सिंह, राजिंदर सिंह, संपूरन सिंह, गुरचरण सिंह, गुरमेल सिंह ने कहा कि खेती कानूनों के विरोध में लगातार किसान पिछले करीब आठ महीनों से दिल्ली एवं पंजाब में संघर्ष कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि देश में पेट्रोल सौ रुपए प्रति लीटर से ऊपर जा चुका है और डीजल नब्बे रुपए प्रति लीटर से ऊपर जा चुका है, जबकि रसोई गैस की कीमत 850 रुपए प्रति सिलेंडर से ऊपर जा चुकी है। तेल एवं गैस के बड़े बेतहाशा दामों के कारण आम आदमी महंगाई के कारण परेशान हो चुका है। वहीं उन्होंने किसान नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी द्वारा आगामी 2022 में पंजाब में होने वाले विधानसभा चुनावों में किसान नेताओं को चुनाव लड़ने की बात कही गई थी। इस पर संयुक्त किसान मोर्चा के नेताओं ने कहा कि उनका मकसद सिर्फ केंद्र सरकार द्वारा लागू किए गए खेती कानूनों को रद्द करवाना है और एमएसपी गारंटी कानून लागू करवाना है और इसके अलावा अन्य कोई भी आदेश संयुक्त किसान मोर्चा द्वारा नहीं दिया गया है। Barnala से हलचल के लिए विनोद शर्मा की रिपोर्ट।
ਅੱਜ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਹੈ ਚੌ- ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਸੱਦੇ ਤੇ ਆ। ਸਾਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਜੋ ਪੈਟਰੋਲ, ਡੀਜ਼ਲ, ਰਸੋਈ ਗੈਸ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਵਧੀਆਂ, ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦਿੱਤੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੀ ਲੁੱਟ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਉਹਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇਹ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇਸ ਘੋਲ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਪੈਟਰੋਲ ਡੀਜ਼ਲ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ 'ਚ ਵਾਧੇ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਵਿੱਚ ਲੜਾਂਗੇ, ਕਿਉਂ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣਿਆਂ ਖਾਤਰ ਖਿਲਾਫ ਸਾਨੂੰ ਲੜਨਾ ਪੈਣਾ ਤੇ ਲੜਾਂਗੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਇੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਉਹ ਸਰਾਸਰ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਤਾਂ ਲਾਰੇ ਲਾਈ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਪਰ ਪੈਟਰੋਲ ਡੀਜ਼ਲ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ। ਕਿਉਂ? ਇੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆਮਦਨ ਪੈਟਰੋਲ ਡੀਜ਼ਲ ਦੀ ਹੋਈ ਆ, ਕਿਉਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿੰਨੇ ਦਾ ਤੇਲ ਆ ਉਨਾ ਹੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਟੈਕਸ ਆ।